हमारे आसपास की कई दुकानें, चाय की, पान की, सब्जी की और फलों की दुकानें जो होती हैं वो अपने यहाँ पर कैश बेसिस ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करती हैं। कैश बेसिस ट्रांजैक्शन में जितने भी कैश रिसीव हुए हैं और जो पेमेंट हुए हैं उनको रिकॉर्ड करते हैं और इन रिसिप्ट और पेमेंट का जो डिफरेंस होगा उसको प्रॉफिट या लॉस वो मान के चलते हैं। लेकिन उसी की जगह पर जो ऑर्गेनाइज सेक्टर होते हैं वो अपने यहाँ पर नॉन कैश ट्रांजैक्शंस को भी रिकॉर्ड करते हैं, जिसे हम लोग एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग बोलते हैं। एक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग में नॉन कैश ट्रांजैक्शन जैसे कि outstanding expenses, accrued income, depreciation जैसे कई और ट्रांजैक्शन को भी रिकॉर्ड किया जाता है कैश ट्रांजैक्शन के साथ में, और इसका जो डिफरेंस होता है वो ज़्यादा सही रिजल्ट बिजनेस का बताता है, मींस प्रॉफिट या लॉस सही तरीके से कैलकुलेट होती है, इसीलिए इसको ज़्यादा अप्रोप्रिएट वे ऑफ अकाउंटिंग बोली जाती है।